तो साथियों, आज हम एक ऐसे सप्लीमेंट के ऊपर बात करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है फिटनेस और बॉडी बिल्डिंग लाइन में। वेल, इसका नाम है L- citrulline malate. आज हम जानेंगे L- citrulline malate क्या है, ये हमारी बॉडी के अंदर कैसे काम करता है, क्या है इसके BENEFITS एंड क्या है इसके साइड इफेक्ट्स, कब, कितना और कैसे लेना चाहिए जिससे हमें अच्छे रिजल्ट देखने को मिले। वेल, बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ashutosh Sharma and I hope you are doing well. तो साथियों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो please hit the subscribe button with bell icon. Well, हमने बहुत सारे वर्कआउट वीडियोस, सप्लीमेंट रिव्यू करे हैं। अगर आपने उसे अभी तक चेक नहीं करा तो प्लेलिस्ट में जाकर आप उसे चेक कर सकते हैं और आप अपनी वर्कआउट रूटीन में फॉलो अवश्य करें। तो चलिए साथियों, बने रहिए इस वीडियो में। Let's get started. So guys, L citrulline malate एक अमाइनो प्रोफाइल है जो कि बॉडी खुद प्रोड्यूस करती है बट एक लिमिटेड क्वांटिटी में। बट अगर हम एथलीट हैं या हम इंटेंस वर्कआउट करते हैं तो हम एज अ सप्लीमेंट के थ्रू भी L- citrulline malate ले सकते हैं, जिससे हमारी बॉडी को सफिशिएंट क्वांटिटी में L- citrulline malate मिल जाएगा, जिसके बहुत सारे BENEFITS हैं जो कि आगे मैं इस वीडियो में आपसे साझा करूंगा। वेल गाइज, अगर आप सप्लीमेंट अवॉइड करते हैं तो आप L citrulline malate as a food से भी ले सकते हैं। वेल, सबसे ज्यादा L- citrulline malate आपको मिलेगा वाटरमेलन में, जिसको हम हिंदी में तरबूज के नाम से भी जानते हैं। अब हम बात कर लेते हैं L- citrulline malate काम कैसे करता है हमारी बॉडी के अंदर। तो बड़ी इजी वे में मैं आपको समझाता हूं। जैसे ही हम L- citrulline malate लेते हैं तो किडनी में जाकर केमिकल प्रोसेस के थ्रू वो कन्वर्ट होता है ए टी पी के थ्रू। अगेन केमिकल प्रोसेस होती है तो ए टी पी के थ्रू से कन्वर्ट होता है वो l arginine में। l arginine से अगेन केमिकल प्रोसेस होती है तो वो कन्वर्ट होता है एन ओ टू में। जैसे हमारी बॉडी का एन ओ टू बढ़ता है उससे हमारी बॉडी का ब्लड फ्लो बढ़ जाता है। उससे क्या होता है गाइस, हमारी बॉडी का जो मसल सोर रहता है वो खत्म हो जाता है, मसल की रिकवरी फास्ट हो जाती है और हमारी जो बॉडी के अंदर नस रहती है वो उभरी हुई दिखती है, वो ज्यादा बाहर दिखती है। तो कुछ इस प्रकार से हमारी बॉडी के अंदर L- citrulline malate काम करता है। सो गाइस, अब हम बात कर लेते हैं सेफ प्लस रिकमेंड डोज की। तो गाइस, पर डे का आपको दो से छह ग्राम तक आप L- citrulline malate ले सकते हो। दो किसको लेना है, अगर आप बिगनर हो, आपको कुछ ही टाइम हुआ है वर्कआउट करते हुए, तो गाइस आप प्लीज दो ग्राम लीजिए। बट अगर आप एथलीट हो, आप इंटेंस ट्रेनिंग करते हो जिम में, तो आप चार से छह ग्राम पर डे का ले सकते हो। आपको छह ग्राम से ऊपर L citrulline malate per day का नहीं लेना है। ऑलराइट, एज की हम बात कर लें तो गाइस अगर आप अट्ठारह साल के ऊपर के हो तो आप L- citrulline malate ले सकते हो, बट अगर आप अट्ठारह साल के नीचे के हो तो आप प्लीज अवॉइड करिए। ऑलराइट, आप अगर मेल हो फीमेल हो, आप दोनों ही जेंडर में बी फ्रैंक होकर L- citrulline malate use कर सकते हो with safe quantity. Alright, वन मोर थिंग, अगर आपको किसी चीज की प्रॉब्लम है, लाइक अगर आपको बी पी है, हाई बी पी है, लो बी पी है या हार्ट की प्रॉब्लम है, इन this case आपको L citrulline malate use करने के पहले आपको आपके डॉक्टर के साथ या फिर आपके nutrition के साथ कंसल्ट करना चाहिए, फिर ही उसको L citrulline malate को यूज करना चाहिए। अब हम जान लेते हैं आपको कब लेना चाहिए जिससे आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो गाइस मेरा रिकमेंड ये रहेगा कि आप L citrulline malate as a pre workout में यूज करिए। उससे क्या होगा गाइस, आपका मसल भी फटीग नहीं होगा, आपको बहुत अच्छा पंप देखने को मिलेगा और आपकी vascularity ज्यादा देखने को मिलेगी। इवन मैं खुद एज अ प्री वर्कआउट में L citrulline malate use कर सकता हूँ। वैसे तो हम पोस्ट में भी यूज कर सकते हैं, but for a best result आप इसको एज अ प्री वर्कआउट में यूज करिए। सो ऑल राइट, अब हम बात कर लेते हैं BENEFITS की। तो गाइस L citrulline malate लेने के बाद आपको फर्स्ट बेटर पंप देखने को मिलता है, सेकंड मसल एंड माइंड का कनेक्शन देखने को मिलता है, थर्ड muscle fatigue नहीं होता है वर्कआउट करते वक्त, फोर्थ आपका मसल की जो रिकवरी है वो फास्ट हो जाती है, फिफ्थ अगर आपको हाई बी पी की प्रॉब्लम है तो वो स्टेबल रखता है, एंड सिक्स्थ आपकी vascularity को इंप्रूव करता है। अगर आपका फैट परसेंटेज कम रहेगा तो आपकी नस ज्यादा उभरी हुई दिखेगी, आपकी जो vascularity है वो ज्यादा अट्रैक्टिव नजर आएगी। ऑल राइट, साथ ही साथ इसके साइड इफेक्ट की हम बात कर लेते हैं गाइस। तो गाइस एज सच इसके कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। अगर हम सेफ प्लस रिकमेंड डोज के साथ इसको यूज करते हैं, that is up to six gram per day, तो हमें कभी भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेंगे। बट अगर हम छह ग्राम के ऊपर लेने चालू कर देंगे guys, so in this case हमारी बॉडी का हार्ट बर्न होने लगेगा, हमें चक्कर आने लगेंगे, हमारी हार्ट बीट तेज हो जाएगी, हमारी बॉडी पे हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो जाएगी। ऑल राइट, तो गाइस मेरा रिकमेंड यही रहेगा कि अगर आप L citrulline malate use करते हैं तो please safe plus recommend dose के साथ यूज करिए, that is up to six gram per day का, जिससे आपको कभी भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेंगे और आप लंबे टाइम तक इसको यूज कर सकते हैं विथ प्रॉपर रिजल्ट्स। तो गाइज अब हम बात कर लेते हैं मेरे रिकमेंडेशन की कि आपको कौन सा L citrulline malate लेना चाहिए, इंपोर्टेड या non imported. Alright, price range की अगर मैं बात कर लूँ गाइस तो इंपोर्टेड L citrulline malate आपको मार्केट में मिलेगा हजार से पंद्रह सौ रुपए तक की रेंज में, but non imported L citrulline malate आपको मिलेगा चार सौ से आठ सौ रुपए की रेंज में। ऑलराइट, हाल फिलहाल मैं जो यूज कर रहा हूँ वो है फास्ट एंड अप का L citrulline malate, जो कि आता है हंड्रेड सर्विंग के साथ। ऑलराइट, इसकी एक सर्विंग में हमें मिलता है दो ग्राम L citrulline malate. इसका जो टेस्ट है वो कुछ अराउंड नींबू की तरह लगता है, बहुत खट्टा है, क्योंकि L citrulline malate खुद में एक रॉ प्रोडक्ट रहता है। ऑलराइट, आप अगर कोई सा भी L citrulline malate use करोगे, चाहे आप इंपोर्टेड यूज कर रहे हो या नॉन इंपोर्टेड यूज करोगे, तो उसका टेस्ट बरोबर ही एक की तरह ही रहता है, जो कि रहता है खट्टेपन में। ऑलराइट, टेस्ट की अगर मैं रेटिंग दूं तो गाइस टेस्ट की रेटिंग में दूंगा three out of five and result की अगर मैं इसकी रेटिंग दूंगा वो दूंगा four point nine out of five. Alright, वेल गाइस, अगर आप इसका कंप्लीट डिटेल रिव्यू वीडियो देखना चाहते हो तो आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं अवश्य आपके लिए इसका कंप्लीट डिटेल रिव्यू वीडियो लेके आऊंगा। वेल, अगर आप इंपोर्टेड लो या नॉन इंपोर्टेड लो, दोनों ही केस में L- citrulline malate एक ही काम करता है, एक ही बेनिफिट देता है। तो आप मुझे बताइए कि आप कौन सा L- citrulline malate ले रहे हो, इंपोर्टेड या नॉन इंपोर्टेड, कमेंट सेक्शन में अवश्य मुझे बताइएगा। तो गाइस, ये थी सारी detail about L citrulline malate. अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, तो बिंदास मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I will happy to help you out. तो हम फिर मिलेंगे कुछ नए वीडियो में, तब तक के लिए आप ध्यान रखें खुद का, अपने घर वालों का। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please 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 hit the like button. आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिए एंड मेक श्योर आप इस चैनल के साथ साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहे हैं। फिर मिलेंगे, good bye, see you. This is Ashutosh Sharma signing off for now.